बोली ए होई माता की जय आज मैं तानू होई माता दी कहानी सनामागी एत हार क्रिशन पाक्त दी आश्टमी 8 नवंबर देन एतवार नू है ए बारता अपने संतान दी लंबी उबर वास्ते सक्सानती वास्ते रख्या जान्दा है ते तारे दू अर्ग देन तो बाद फेर ही पोजन खादा जान्दा है बहुत ही प्राणे समेदी गल है कि एक शावकार दे एक बेटी साथ बेटे सारे ही व्याए होई सान ते साथ ही बववव सान जदों साथ बवववा जंगल वेच अपने चमका चल्णा लिपन वास्ते मिटी लैंड वास्ते गईयां मिटी लैंड वास्ते गईयां जदों शावकार्दी बेटी ने मिटी खोद दे समय जैस खौरपे नागल मिटी खोद रही सी खौरपा सैही दे बच्चेयानू लगा ते बच्चे मार गए सैई ने असनों सराफ दे दिता जैस तरह तू मेरे बच्चे मारे ऐस तरह तू में कली रहे ते मैं तेरी कोखवान दिती ए गाल सोन के ओ बहुत रोई ते अपनियां पा बियानों पुछया जदों साब ने मना कार दता ते साब तों शोटी बहु ने किहा के ए काम मैं करांगी जदों साब तों शोटी बहु दे संतान हुंदी ता ओ सात देन बाद मार जान दी एक साल होई माता अश्टमीदा बारत आया एक पासे सब जडानियां ने बारत रखे हुए सान कथा कार दियां अपने बच्चेयां दी लंबी उबर बास्ते प्राथना कार दियां ते उद्धर साबतों शोटी बहु जदों भी होई माता दा देन ओंदा ते ओर उंदी रहें दी एस तरह कोज समा बीदा गया एक देन एक वेदवान पांट नू बला के पुछया ते उसने किया के एस राफ दी मुक्ती वास्ते सुरूई गां दी सेवा करनी पवेगी स्रोई गां सही की से हिली है ओ उस दा कैना मान जावेगी फिर तेरे बच्चे जीव थोण गे पांट दी गाल सोण के शोटी वाव ने स्रोई गांदी सेवा करनी शुरू कर देती ओहार रोज स्वेरे जाल दी ओठ दी ओठ के गांदा गोबर ठों दी पठे पांदी पानी स्वेटर गाने सोचिया के मेरी सेवा कर रहे है तो स्रोई गाने पुचहा के तु कैसे लई मेरी सेवा कर रहे हैं तेबहु बहु बोली के मेरी कौक सही ने मेरी कौक वंद रखी है जैस कारके मेरे बच्चे जीने नहीं मैं बहुत दुगी है जाद आप मेरी कौक खलवा देगी ते मैं आपका बहुत कोटी-कोटी तानवाद करूँगी स्रोई गाने उस दी गाल मान लई ते उस दे नाल चल पई चालदे चालदे ओ दोनों जदो ठाक गईया ते एक दराखदे नीचे बैठके रामकान लगईया ओस दराखदे उपर गरड़ पंखणी दा आलना सी ते आलने वेच शोटे शोटे बचे सान थोड़ी देर वाद उस ने देख्या कि एक साप गरड़ पंखणी दे बच्यानों खान लगगा है ए देखके शावकारदी बेटी ने सापनों पत्थर ओड़े मार के मार दता जड़ो गरड़ पंखणी आई ते उस ने उथे खूंडुला देखके सोचया कि इसने मेरे बच्यानों मार दता है गरड़ पंखणी ने अपनी चण्जनाड उसनूं सावकारदी बेटी नु मारना शुरू कार लगई ते उस ने किया के तू मैंनू क्यों मार रही हैं मैं तेरे बच्चेयानू सापतों बचाया तू मैंनू ही मार रही हैं गर्ड पंखणी ने खोश होई उस दी कैंट ते खोश होई ते कैंट लगी मांग जो मंगना है ते इनू मेल जावेगा शाव कारणी बोली के सात समुंदर पार स्योणी रेंदी है तू मैंनू अथे शड़िया गर्ण पंखणी ने उना दोना नू अपनी पैठते बठा के साव तक पचा देता स्याव माता स्योई गान नू देखके बहुत खोश होई ते बोली पैन बहुत दिना बाद आई हाँ वो बोली के मेरे सेर्वेच जुगा पंखणी नकाल दे स्याव माता ने खोश होगे अशीर बाद देता के तेरे सात बहु ते सात बेटे होण उसने किया मेरे कोलता एक भी नहीं है ते ऐसा क्यों है उसने किया ऐसा क्यों है उसने बोलिया के स्याव माता मैंनु बचन दे मैं तेनु इस कार्ण दास सकां इस दा कार्ण दास सकां स्याव माता ने उसनु बचन दिता ते बचन बनना ने बाद वो बोली के स्याव माता मेरी कौक आपने बान रखी है उसने के होन में तेरियां गल्ना वेच आके फास गई हां मैंनू तेरी को खोलनी पवेगी ते बचन दिता ते जा कार जा के साथ होई माता बना ते साथ कडाई कर जदो उसने कार जा के देखिया थां साथ बहुते साथ बेटे बैठे सान उसनों देखके वो बहुत खोश होई फिर उसने साथ होई माता बनाई साथ कड़ाई किती ते जापन किता ओद रोधियां जठानियां कैन लगियां के जल्दी जल्दी पूजा कर लो फिर शोटी बहु ने रोना तो ना शुरू हो जावेगी जदो शोटी बहु दी कोई उसने कार पूंची के पुछन लगियां के तुम अपनी कोख के इस तरह खलवाई है ते शोटी बहु बोली के साथ माता ने मेरे ते करपा करके मेरी कोख खोल देती है साथ होई माता दी जाजा कार्ण कार्ण लगे जैस परकार साथ माता ने शोटी दी शोटी बहु दी बच्चे आनू नमाजान मिले आते होई माता दी जाजाए कार होन लगी बोलिये होई माता की जाए